अब यहाँ पर मैं पॉइंट्स कलेक्ट करता हूँ आप सभी के सामने, मुझे 20 का वाउचर मिला। उसके बाद यहाँ पर मैं फिर से करता हूँ तो मुझे 30 का वाउचर मिला, कुछ कॉइन्स मिले। और नीचे देखो भाई साहब, फ्री फंड में 60 यूसी मिली पहले ही दिन। और दूसरे दिन के मिशन करूंगा फिर मुझे 60 यूसी मिलेगी, तीसरे दिन के मिशन करूंगा, फिर चौथे दिन के मिशन करूंगा, फिर 60 यूसी मिलेगी। तो जितने ज़्यादा मैं पॉइंट्स इकट्ठे करूंगा मिशन कंप्लीट करके, उतनी ज़्यादा यूसी मुझे मिलती रहेगी बिल्कुल फ्री में, अगर मैं स्पेंडिंग नहीं भी करता हूं फिर भी। अब ये क्यों मिल रही है मुझे? तो हेलो वेलकम दोस्तों, मेरा नाम है पारस सिंह एंड आप देख रहे हैं Paras Official YouTube channel. भाई साहब बैन के बाद ये पहला इवेंट है जो मुझे इतना अच्छा लगा। 1200 यूसी आपको फ्री में मिल रही है। हाँ जी दोस्तों, सही सुना आपने, एक ग्लिच है जिसकी वजह से यहाँ पर 1200 यूसी मिल रही है। अब ये फिक्स होता है या नहीं होता, उससे पहले ही आपको कैसे इसके अंदर एंटर कर जाना है वो आपको मैं बताऊंगा। एंड यहाँ पर आपको 1200 के आसपास यूसी मिल रही है, 1100 से ऊपर मिल रही है, 1120 के आसपास यूसी मिल रही है। मैं 1200 इस वजह से बोल रहा हूं, एक राउंड फिगर बोल रहा हूं नंबर में, ठीक है। अब ये 1200 यूसी आपको फ्री में मिलेगी कैसे वो आपको मैं बताता हूं। अब ये एक छोटा सा ग्लिच है, अब ये BGMI के दिमाग से कैसे निकल गया, उनको एक अलग सी आउटफिट देनी चाहिए थी जो पहले कभी ना आई हो, बट उन्होंने कोई ओल्ड आउटफिट दे दी एंड उसकी वजह से ये ग्लिच वर्क कर रहा है। अब ये ग्लिच वर्क कैसे कर रहा है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। मैं बहुत खुश हूं क्योंकि यहां पर एक तो आपको यूसी मिल रही है 1200 के आसपास, आउटफिट मिल रही है, मटेरियल मिल रहे हैं, गोल्ड मिल रहे हैं, मिथिक फ्रैगमेंट मिल रहे हैं, बहुत कुछ मिल रहा है बिल्कुल फ्री में। अब ये कैसे क्या क्या होगा मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले नीचे आप देखोगे तो यहां पर आपको यूसी दिख रही होगी 60 60 60 60 चार बार, ओके। उसके बाद यहां पर आगे जाओगे तो 120 यूसी, 180 यूसी, 260 यूसी, 320 यूसी, ठीक है। अब इसको टोटल अगर हम करते हैं, मैं टोटल करके बैठा हूं, तो यहां पर अगर हम इसे टोटल करते हैं तो 1120 यूसी होती है। मैं राउंड फिगर में 1200 यूसी बोल रहा था, ओके। अब ये यूसी बिल्कुल फ्री में मुझे मिल रही है और आपको कैसे मिल सकती है वो आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहली बात, ये वाला इवेंट वर्क कैसे करता है। अब ये साइबर वीक वाला इवेंट चार पार्ट में डिवाइड होता है एंड यहाँ पर चार पार्ट इसके मैं आपको समझा देता हूं शुरू से लेके एंड तक। सबसे पहले पार्ट में सेल स्टार्ट हो चुकी है, यहां पर आपको वोट करना है। जिस भी आउटफिट पे सबसे ज्यादा वोट होंगे वो आउटफिट सेल में आ जाएगी एंड वो आपको एक डिस्काउंट रेट पे मिलेगी, बहुत अच्छा डिस्काउंट मिलेगा उस पे। एंड ये मिथिक आउटफिट रहने वाली है। तो जो मुझे आउटफिट पसंद आई है, एक तो मुझे ये वाली आई है क्रिसमस वाली पसंद जो कि सेंटा सेट है, एंड इसके अलावा स्नो वुमेन वाला सेट भी मुझे पसंद आया है। तो अगर आप वोट करना चाहते हो तो इसको वोट करो यार, क्या फालतू सी आउटफिट को वोट कर रहे हो, ये किसने वोट किया है इसको, मतलब यार क्या ही बोलूं, चलो कोई बात नहीं। अब यहाँ पर जो पहला पार्ट है उसके अंदर आपको वोट करना है। अब यहाँ पर आपको इवेंट भी देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको डेली लॉगिन करने पे एंड टाइम स्पेंड करने पे एंड यूसी स्पेंड करने पे, कितनी भी यूसी आप स्पेंड करोगे तो यहाँ पर आपका मिशन कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर आपको पॉइंट्स वाला मिशन भी मिलता है जिसके अंदर आपको 500 साइबर पॉइंट्स चाहिए एंड यहाँ पर आपको 10 कार्ड मिलेंगे, वाउचर मिलेंगे साइबर वीक वाले एंड इसके अलावा यहाँ पर जब आपके पास 1200 साइबर पॉइंट हो जाएंगे तो 20 आपको वाउचर मिलेंगे एंड 1800 पे 50 वाउचर। अब ये पॉइंट्स कहाँ से मिलेंगे वो भी आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले लॉगिन करने पे मुझे यहाँ पर 3 मिल गए एंड ये डेली मिशन है तो डेली मिलेंगे। उसके बाद 15 मिनट स्पेंड करना है, खेलना नहीं है गेम को। अगर आप 15 मिनट गेम को खोल के भी छोड़ दोगे ना तब भी ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर यूसी स्पेंड करनी है, तो यूसी स्पेंड करने से आपका पहला और दूसरा दोनों मिशन काउंट होंगे। अभी यहाँ पर साइबर पॉइंट देखो 0 है एंड यहाँ पर जो मुझे यूसी मिली है वो भी 0 है। अब यहाँ पर मैंने अभी तक एक भी यूसी लगाई नहीं है, ध्यान रखना यहाँ पर मैंने एक भी यूसी लगाई नहीं है। और ये जो यूसी है मुझे फ्री में कैसे मिलेगी, कहां पर ग्लिच वर्क कर रहा है वो आपको मैं बताऊंगा एंड इस वाले इवेंट को पूरा एक्सप्लेन भी करूंगा। अभी जीरो जीरो है सब कुछ, ठीक है। तो यहां पर मैं चलता हूं, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं। यहां पर जैसे कि स्पीड ड्रिफ्ट इवेंट भी आ रखा है मैकलेरन का। वैसे तो मेरा मन बिल्कुल भी नहीं है इस वाली स्किन को निकालने का, बहुत महंगी है। और इस टाइम पे जब BGMI का क्रेज बिल्कुल खत्म हो रखा है उस टाइम पे पैसे लगाना मेरे हिसाब से वर्थ इट नहीं है, तो इस वजह से मैं पैसे नहीं लगाने वाला। एंड यहाँ पर हम चलते हैं जिसमें हमें पैसे लगाना वर्थ इट लग रहा है, 10 यूसी भी लगानी वर्थ इट लग रही है उस इवेंट पे, जो कि है ये वाला इवेंट। तो यहाँ पर मैं 10 यूसी लगाता हूँ, जो कि हमारी पहली स्पिन 10 यूसी में होती है। जैसे ही मैं यहाँ पर 10 यूसी पे क्लिक किया, यहाँ पर मुझे जो रिवॉर्ड मिलना है वो तो मिलना ही है। ओके, यहाँ पर मुझे 5 कार्ड मिल गए। ओके, अब मैं बैक करता हूं, अब मैं चलता हूं साइबर वीक वाले इवेंट पे। अब इस पे आने के बाद यहां पर आप देखोगे मैंने 10 यूसी स्पेंड की तो यहां पर मेरा मिशन कंप्लीट हो गया। आप 1 यूसी, 2 यूसी, 3 यूसी, कितनी भी यूसी स्पेंड करोगे ना, यहां पर आपका जो ये मिशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। आप चाहो तो एक यूसी भी स्पेंड कर सकते हो। एक यूसी स्पेंड कैसे करनी है, आप किसी के भी होम पे जाके एक यूसी स्पेंड कर सकते हो, ठीक है ना। मैं अपना होम दिखा देता हूं, ये मेरा होम है एंड होम के ऊपर मैं एक डिटेल में वीडियो बनाने वाला हूं, क्योंकि होम अगर आप अपना होम तैयार करोगे ना सही तरीके से, तो सही बता रहा हूं आप बहुत अच्छे तरीके से इसको भी लूट सकते हो, होम को भी। बहुत अच्छे अच्छे रिवॉर्ड्स इस, इसमें भी आपको आगे आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। तो अभी मैंने छोटा सा होम अपना बनाया है, जो कि मेरे हिसाब से इतना कुछ खास तो नहीं है, बट यहाँ पर मेरा पेड़ है, पेड़ से जाके मैं कुछ क्लेम कर लेता हूँ। अभी तो क्लेम नहीं कर सकता, वैसे मैंने काफ़ी सारे यहाँ पर कॉइन क्लेम किए हैं, देख सकते हो। एंड यहाँ पर मेरे कॉइन्स चोरी भी होते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे शूटर भाई आके 26 कॉइन चोरी करके ले गए। कीमी करके एक लड़की है जिसने यहाँ पर 63 कॉइन चोरी किए मेरे। और इसके बाद अल्ताफ वाइटी ने मेरे 26 कॉइन चोरी किए। तो आप में से जो भी बंदा मेरा होम विजिट करेगा तो यहाँ पर पानी जरूर दे देना, ठीक है। पानी देने से क्या होगा, जो ट्री है वो बढ़ेगा। तो ट्री बढ़ने से क्या होगा, यहाँ पर जो भी मेरे पॉइंट्स हैं वो ज़्यादा आएंगे। तो अगर आप कभी भी मेरे घर पे आते हो, यहाँ पर आप टाइमर देखोगे, इस टाइमर के खत्म होते यहाँ पर कलेक्ट करने का बटन आता है, तो यहाँ पर आपको कुछ कॉइन्स मिलेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको किसी और के घर में विजिट करके दिखाता हूँ, जैसे कि ये मेरा घर है तो मैं अपने आप को कुछ नहीं दे सकता, है ना। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं किसी फ्रेंड के हाउस में जाता हूँ, जैसे कि मान लो मैं इसके हाउस में चला जाता हूँ, ठीक है।
तो पहले मुझे इसके हाउस में क्लिक करना पड़ेगा, नहीं हो रहा तो इसमें क्लिक करता हूँ, इसमें भी नहीं हो रहा। ऐसा करता हूँ बाहर निकल के जाता हूँ। एंड एक यूसी कैसे स्पेंड कर सकते हो आप, अगर आप ज़्यादा यूसी नहीं स्पेंड करना चाहते एक यूसी भी स्पेंड कर सकते हो आप। एक यूसी कैसे स्पेंड करनी है वो आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैं जाता हूँ, किसी के भी घर में चला जाता हूँ, यहाँ पर काफ़ी सारे घर हैं, तो यहाँ पर मैंने विजिट किया। विजिट करने के बाद यहाँ पर देखना, यहाँ पर मैं अंदर आ गया। अंदर आने के बाद यहाँ पर देखो नीचे एक चिकन का बटन दिख रहा है, चिकन के बटन पे क्लिक करते हैं यहाँ पर एक यूसी का स्पेंड करने का आ गया। तो स्पेंड करना है ना तो कहीं भी स्पेंड कर सकते हैं। तो एक यूसी अगर आप बिल्कुल मिनिमम यूसी स्पेंड करना चाहते हो तो इस तरीके से कर सकते हो। ओके, अब यहाँ से मैं लॉबी पे चलता हूँ। लॉबी पे जाने के बाद हाँ मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि अगर आप मेरे घर में विजिट करते हो, मेरा जो हाउस है, अगर आप विजिट करते हो, मेरी आईडी देख सकते हो five two double five two eight six eight double nine. आप किसी की भी प्रोफाइल पे क्लिक करोगे ना, जैसे कि मान के चलो यहाँ पर मैं इशू की प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, यहाँ पर देखो इशू का घर दिख रहा है। जैसे ही मैं इसके घर पे क्लिक करता हूँ, मैं इसके घर पे विजिट कर सकता हूँ, विजिट होम पे क्लिक करके। अब जैसे ही मैंने इसके घर पे विजिट किया, आप मेरे घर पे अगर विजिट करने आते हो, जितने भी सब्सक्राइबर देख रहे हो, ठीक है, अगर आपको एक एक यूसी स्पेंड करनी है तो मेरे घर पे आके कर लेना, थोड़ा मेरा फायदा हो जाएगा अपने सब्सक्राइबर्स की वजह से। अब यहाँ पर जैसे ही मैं इसके घर पे आता हूँ, इसने पेड़ ही नहीं लगाया यार। पेड़ लगाया होता ना तो पेड़ को पानी कैसे देते मैं आपको बताता। रुको किसी और के घर पे विजिट करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं किसी रैंडम बंदे के घर पे आ चुका हूँ, बहुत ही आलीशान घर बना हुआ है। तो यहाँ पर जाता हूँ मैं, यहाँ पर आप देखोगे वाटर देने का बटन आ रहा है। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मैंने वाटर दे दिया। अब यहाँ पर आप एक तो फ्री में वाटर दे सकते हो, आपको दस कॉइन मिल जाएंगे, ठीक है। इनसे आप अपने घर को भी अपग्रेड कर सकते हो कॉइन्स इकट्ठे कर करके। एंड यहाँ पर आपको पांच वाटर देने का भी आता है। अभी मैंने एक दिया ना, देखो यहाँ पर सब एक एक दे रहे हैं। तो यहाँ पर कुछ कुछ बंदे पांच बार भी दे सकते हैं। ये देखो नीचे पांच भी दिया ना बंदे ने ग्रोथ, तो पांच भी अगर आप देना चाहते हो तो पांच भी दे सकते हो, एक देना चाहते हो तो एक भी दे सकते हो। आपको वाटर देना है और खाद होती है, एक खाद देनी होती है पेड़ ताकि बड़ा हो, तो आप मेरे घर पे आके ये दे सकते हो। फ्री है ये, बिल्कुल भी फ्री है, ठीक है, इसमें कुछ भी आपका पैसा नहीं लगेगा। अगर आप चिकन पे जाके एक यूसी दोगे तो उसका आपका यूसी कटेगी, ठीक है, वो आपकी मर्जी, आप स्पेंडिंग करना चाहते हो, स्पेंडिंग वाला इवेंट अगर कंप्लीट करना चाहते हो तो आप एक यूसी स्पेंड कर सकते हो। मैंने आपको मिनिमम बता दिया। ओके, अब मान के चलो यहाँ पर मैंने दस यूसी स्पेंड की स्पिन में, ठीक है, अभी मैंने स्पिन की थी ना एम सेवन सिक्स टू वाली, जो ग्लेशियर वाली स्किन है, तो मैंने दस यूसी स्पेंड की। अब मैं चलता हूँ साइबर वीक पे, ठीक है, तो यहाँ पर ये रहा साइबर वीक। तो मैंने दस यूसी स्पेंड की, तो एक तो मेरा ये वाला मिशन कंप्लीट हो गया जिसमें स्पेंडिंग करनी थी। दूसरा यहाँ पर दूसरे मिशन पे चलते हैं, तो यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर एक तो मेरी यूसी स्पेंड करने वाला मिशन कंप्लीट हुआ, उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे दस पॉइंट मेरे बढ़ गए। यहाँ पर जैसे ही मेरे पचास पॉइंट बढ़ेंगे, पचास यूसी स्पेंड होने पे मुझे तीन यहाँ पर मिथिक फ्रैगमेंट मिल जाएगा। ओके, एंड यहाँ पर आप देखोगे काफी सारे मिशन भी है, डेली मिशन, जिसके अंदर आप देखोगे तो एक मैच खेलना है, तीन बंदों को किल करना है। एंड यहाँ पर वाउचर भी मिल रहे हैं, कुछ पॉइंट्स भी मिल रहे हैं, और पॉइंट्स हमें फ्री में भी मिल सकते हैं, जरूरी नहीं है यूसी स्पेंड करनी है, आप मिशन कंप्लीट करके भी अपने पॉइंट्स बढ़ा सकते हो।
जैसे कि यहाँ पर मैंने यूसी स्पेंड की तो यहाँ पर मुझे 20 पॉइंट और मिल गए। ओके एंड यहाँ पर जैसे मैं एक मैच खेलूंगा तो मुझे 40 पॉइंट मिल जाएंगे, तीन बंदों को किल करूंगा 40 पॉइंट मिल जाएंगे। जरूरी नहीं है यूसी स्पेंड करनी है, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूं कि यूसी स्पेंड करने से भी आपके पॉइंट बढ़ेंगे। अब यहाँ पर 30 पॉइंट हो गए, ठीक है। मैंने मान के चलो मैंने एक और 10 यूसी वाली स्पिन कर दी यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं करता हूं सबसे पहले स्किप और यहाँ पर मैं 10 यूसी पे क्लिक करता हूं एंड हम देखते हैं अपने को 10 यूसी में क्या मिलता है। तो अपने को पेंट मिला। ओके, अब ये तो मैं रैंडमली करता रहता हूं ना, ये मैं स्पेशली इवेंट के लिए तो कर नहीं रहा हूं, बट मैं आपको दिखा रहा हूं कि जितनी यूसी आप स्पेंड करोगे ना, देखो 30 था अब 40 पॉइंट हो गए, तो यहां पर आपके जितनी भी यूसी आप स्पेंड करोगे तो यहां पर पॉइंट्स बढ़ते रहेंगे। अब एक दिन में आपको यहां पर 60 पॉइंट मिल रहे हैं टोटल, ठीक है, अगर आप अच्छे तरीके से मिशन कंप्लीट करते हो तो। जैसे कि एक मैच खेल लिया, तीन बंदों को किल कर दिया और थोड़ी सी यूसी स्पेंड कर ली, ठीक है। यूसी स्पेंड मैंने बोला ना, एक यूसी भी स्पेंड करोगे तो आपका काउंट हो जाएगा। सिर्फ आपको यूसी स्पेंड करनी है, ऐसा थोड़ी लिखा है 10 यूसी स्पेंड करनी है, 20 करनी है, 5 करनी है, 50 करनी है, 100 करनी है, सिर्फ लिखा है यूसी स्पेंड करनी है। तो आप अगर एक यूसी स्पेंड करना चाहते हो, आप मेरी प्रोफाइल पे क्लिक करो, प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आप मेरे होम में जाके मुझे एक यूसी वाला चिकन दे दो, ठीक है, आपकी यूसी स्पेंड हो जाएगी और मेरा जो होम है वो भी थोड़ा अपग्रेड हो जाएगा आप सभी की हेल्प से, है ना। थोड़ा थोड़ा करके सब एक एक यूसी देंगे, उनका मिशन कंप्लीट हो जाएगा, मेरा भी काम बन जाएगा थोड़ा सा। तो ये सबसे इजी वे बताया मैंने आपको। अब अगर आप यूसी स्पेंड नहीं करना चाहते तो बिना यूसी स्पेंड किए यहां पर आप सिर्फ मिशन कंप्लीट करके पॉइंट्स इकट्ठे कर सकते हो। अब जैसे ही मैं 100 पॉइंट इकट्ठे कर लूंगा, ठीक है, 100 पॉइंट इकट्ठे होते ही मुझे 60 यूसी मिल जाएगी। तो मैं ऐसा करता हूं ना, एक मैच कंप्लीट करके आता हूं जिसमें मैं फ्री वाले मिशन कंप्लीट करके दिखाता हूं मुझे फ्री में यूसी मिलती है या नहीं, एंड ये ग्लिच कहां पर वर्क कर रहा है फिर मैं आपको बताऊंगा। ओके, अब इसके चार पार्ट है, पहला सेल वाला, दूसरा पॉइंट इवेंट, तीसरा 18 घंटे बाद खुलने वाला है जिसके अंदर आपको बहुत ज्यादा डिस्काउंट के अंदर material, mythic fragment, gold fragment और भी बहुत कुछ मिलेगा। उसके बाद जो फोर्थ पार्ट है उसके अंदर आप 29 तारीख को वो वाला पार्ट खुलेगा आपका, उसके अंदर आपको अपग्रेडेबल गन मिलेगी बहुत ही सस्ते में। अब कौन कौन सी गन आने वाली है मैं आपको अभी कंफर्म नहीं हुआ, बट ऊपर से दो गन्स तो कंफर्म है। एक तो आपको एम सेवन सिक्स टू दिख रही है, एक आपको एम फोर दिख रही है। तो दोनों की दोनों स्किन्स मैं आपको दिखा देता हूं द लैब पे क्लिक करके। सबसे पहली जो स्किन है वो है ये वाली एम सेवन सिक्स टू की, मैं आपको दिखा देता हूं, जो कि मेरे पास पहले से है। तो ये वाली स्किन मेरे किसी काम की नहीं है क्योंकि मेरे पास पहले से है। अगर ये बिल्कुल 90% डिस्काउंट पे भी मिलेगी ना तो मेरे किसी काम की नहीं है। और दूसरी स्किन मैं आपको दिखा देता हूं जो आने वाली है, जो लीक्स के अंदर आया है, ठीक है। अभी ये कंफर्म लीक्स नहीं है, बट मैं आपको बता देता हूं कौन कौन सी स्किन लीक्स के अंदर आई है। एक ये वाली स्किन कंफर्म है क्योंकि ये भी आपको ऊपर से ही दिख रही है, M seven six two and M four दोनों ऊपर से दिख रही है। बाकी की स्किन्स मैं आपको दिखा देता हूं। अब ये वाली एम फोर मेरे पास नहीं है, अगर ये डिस्काउंट में आएगी तो मैं निकाल लूंगा। ओके, इसके अलावा एक और स्किन जो कि लीक्स में आई थी वो आपको मैं दिखा देता हूं, ये वाली एम, ये वाली ए डब्ल्यू एम की स्किन जो कि मेरे पास पहले से है, तो ये भी अगर आएगी तो मेरे किसी काम की नहीं है। इसके अलावा एक और स्किन है जो कि आपको मैं दिखा देता हूं, वो भी मेरे पास पहले से है, वो है एम सिक्सटीन की स्किन थी, मैं आपको दिखा देता हूँ, रुको। तो ये रही स्किन एम सिक्सटीन की। तो ये स्किन भी आने वाली है। तो चार स्किन लीक्स में आई थी, चारों की चारों कंफर्म है वैसे तो, बट BGMI के मूड के ऊपर है, क्या पता वो चेंज कर दे। बाकी दो तो कंफर्म है, एम सेवन सिक्स टू तो ऊपर से ही दिख रही है आपको, एंड जो एम फोर है वो भी ऊपर से दिख रही है। तो चार स्किन में से तीन स्किन तो मेरे पास पहले से है भाई, बची एक एम फोर। अगर एम फोर मेरे को डिस्काउंट में मिली, अच्छा खासा डिस्काउंट मिला तो मैं रिडीम कर लूंगा। तो फोर्थ पार्ट में ये सब चीजें आने वाली है एंड बहुत ज्यादा डिस्काउंट के अंदर ये मिलेगा आपको। यहाँ पर आप देखोगे जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो यहाँ पर लिखा है कि इवेंट अभी स्टार्ट नहीं हुआ है। तो चारों पार्ट मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिए। अब जो पॉइंट इवेंट है जिसके अंदर आप फ्री में बहुत कुछ निकाल सकते हो, जैसे कि 11 से 1200 यूसी तो मिल ही रही है, उसके अलावा यहाँ पर आपको और भी बहुत कुछ मिल रहा है, जैसे कि मिथिक फ्रैगमेंट, आउटफिट और गोल्ड मिल रहा है, मटेरियल मिल रहे हैं, बहुत कुछ मिल रहा है, है ना। ये बिल्कुल फ्री में मिल रहा है। उसके बाद जब आप एंड में पहुंच जाओगे, आपने 1800 पॉइंट कर लिए, ठीक है, 1800 पॉइंट करने के बाद आपको सारे रिवॉर्ड मिल गए। उसके बाद जब आप पॉइंट्स इकट्ठे करोगे, स्पेंडिंग करोगे या फिर मिशन कंप्लीट करोगे, तो 100 पॉइंट पे आपको एक क्रेट बनेगी। हर 100 पॉइंट पे आपको एक एक क्रेट बनती जाएगी। तो इस क्रेट के अंदर क्या है, इस क्रेट के अंदर भी आपको मिथिक फ्रैगमेंट मिल सकता है, वाउचर मिल सकते हैं, पिछवाड़े से धुआं निकलने वाला मिल सकता है, बहुत कुछ है इसके अंदर भी। बाकी आपकी किस्मत के ऊपर है आपको क्या मिलता है। ओके, तो ये मैंने इवेंट आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया। अब मैं फ्री वाले मिशन कर लेता हूं, जैसे कि एक मैच कंप्लीट करना है मुझे, तीन बंदों को किल करना है, तो फटाफट से मैं ये कंप्लीट करके आता हूं। उसके बाद मैं आगे का बताता हूं कि ये ग्लिच वर्क कैसे कर रहा है, क्योंकि यहां पर परचेज्ड लिखा है और मैंने बिल्कुल भी यूसी नहीं लगाई। अगर आप अपने अकाउंट में जाओगे तो यहां पर आपको परचेज करने के लिए बोला जाएगा, बट मैंने तो परचेस नहीं किया। अब मेरे में ये ग्लिच कैसे वर्क कर रहा है वो आपको मैं बताऊंगा, एंड BGMI ने क्या गलती की है, किस गलती की वजह से ये इवेंट हम फ्री में लूट पा रहे हैं, वो भी आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं ये मिशन कर लेता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हो मुझे एक मैच खेलना था एंड तीन बंदे किल करने थे, तो मैंने अच्छे तरीके से ये वाला मिशन कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ पर मैं पॉइंट्स कलेक्ट करता हूँ आप सभी के सामने। मुझे बीस का वाउचर मिला, उसके बाद यहाँ पर मैं फिर से करता हूँ तो मुझे तीस का वाउचर मिला, कुछ कॉइन्स मिले। और नीचे देखो भाई साहब, फ्री फंड में साठ यूसी मिली पहले ही दिन। और दूसरे दिन के मिशन करूंगा फिर मुझे साठ यूसी मिलेगी, तीसरे दिन के मिशन करूंगा, फिर चौथे दिन के मिशन करूंगा फिर साठ यूसी मिलेगी। तो जितने ज़्यादा मैं पॉइंट्स इकट्ठे करूंगा मिशन कंप्लीट करके, उतनी ज़्यादा यूसी मुझे मिलती रहेगी बिल्कुल फ्री में, अगर मैं स्पेंडिंग नहीं भी करता हूं फिर भी। अब ये क्यों मिल रही है मुझे एंड यहाँ पर मेरा परचेज्ड क्यों लिखा आ रहा है वो आपको मैं बताता हूँ। अब ये जो आउटफिट है ये बहुत टाइम पहले आई थी, ठीक है, ये आउटफिट आई थी उस टाइम पे क्या हुआ था, ये आउटफिट मेरी निकल गई थी फ्री में। अब कैसे निकली थी मुझे याद नहीं है, बट ये आउटफिट मेरी फ्री में निकल गई थी, किसी तो क्रेट में आई थी, क्लासिक में आई थी, प्रीमियम में आई थी या फिर किस क्रेट में आई थी मुझे याद नहीं है। ये आउटफिट मेरे पास पहले से है। तो BGMI से गलती क्या हुई, ग्लिच कहां पर वर्क कर रहा है, BGMI से ये गलती हुई, उन्होंने पुरानी आउटफिट डाल दी कोई, और ये पुरानी आउटफिट काफी बंदों के पास पहले से है। तो जिनके पास भी आउटफिट पहले से है तो उनके यहाँ पर परचेज्ड लिखा होगा एंड उनको यहाँ पर कोई भी यूसी नहीं लगानी, फ्री में उनको यहाँ पर यूसी मिलेगी मिशन कंप्लीट करके। अब जिनके तो यहाँ पर परचेज्ड लिखा है उनके ये ग्लिच वर्क करेगा, जिनके नहीं लिखा उनका क्या आएगा वो आपको मैं बताता हूँ। अब यहाँ पर मुझे तो बिल्कुल फ्री में सब कुछ मिल रहा है क्योंकि मेरे पास ये आउटफिट पहले से है। ऐसी दो आउटफिट आई थी, मैं दोनों की दोनों दिखा देता हूँ आपको, मेरी इन्वेंट्री के अंदर पड़ी होंगी। तो सबसे पहले मैं आपको आउटफिट दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, एक थी ये वाली आउटफिट जो कि ब्लैक कलर की थी और एक थी ब्लू कलर की आउटफिट ये वाली, और ये दोनों आउटफिट एक साथ ही आई थी और ये दोनों आउटफिट मेरी निकल गई थी, लेजेंडरी में आई थी ये। अब मुझे याद नहीं है किस क्रेट में आई थी, बट ये मेरी निकल गई थी। अब मेरे पास ये आउटफिट पहले से थी और BGMI ने गलती से क्या किया, पुरानी ही आउटफिट को दे दिया यहाँ पर इवेंट के अंदर। अब जिनके पास तो ये आउटफिट पहले से है वो दोबारा से थोड़ी परचेस करेंगे, तो उनके यहाँ पर लिखा आएगा परचेज्ड। अब यहाँ पर जिनके भी परचेज्ड लिखा आ रहा है उनको यहाँ पर बिल्कुल फ्री में 1120 यूसी मिलेगी और सारे के सारे रिवॉर्ड भी मिलेंगे। बट जिनके परचेज्ड लिखा नहीं आ रहा उनके क्या लिखा आएगा वो आपको मैं बता देता हूं। सबसे पहले मुझे यहां पर अपनी कोई ऐसी आईडी खोलनी पड़ेगी जिसके अंदर मेरे ये वाला आउटफिट नहीं है, तो यहां पर मैं अपनी फेक आईडी खोल लेता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने फ्रेश न्यू अकाउंट बनाया एंड यहां पर मैं चलता हूं साइबर वीक वाले इवेंट पे। अब जिनके ग्लिच वर्क नहीं करेगा, जिनके पास ये आउटफिट नहीं है, तो उनके यहां पर लिखा आएगा परचेज्ड सेट, ठीक है, परचेज करने के लिए बोला जाएगा। यहां पर आपकी लगेगी 1120 यूसी एंड 1120 यूसी लगने के बाद यहां पर आपका जो लेवल है वो सीधा 800 के ऊपर चला जाएगा, क्योंकि 1120 यूसी स्पेंड करने पे आपको 1120 साइबर पॉइंट भी मिलेंगे। क्योंकि जैसे यहां पर मैं परचेज पे क्लिक करता हूं तो यहां पर लिखा आता है कि आपको 240 यूसी तो इमीडिएटली मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि यहां पर आपके पॉइंट्स भी बढ़ेंगे। तो यहां पर जिनका फ्री में होगा उनको यहां पर धीरे धीरे पॉइंट्स इकट्ठे करके सारे मिशन कंप्लीट करने पड़ेंगे। जो परचेस करेगा वो सीधा यहां पर 1120 पॉइंट तक पहुंच जाएगा एंड 1200 पॉइंट पे पहुंचते ही उसको 120 यूसी भी मिल जाएगी। तो यहाँ पर 240 यूसी तो इमीडिएटली मिल जाएगी, मतलब 1120 यूसी लगाते ही 240 वापस आ जाएगी एंड बाकी भी धीरे धीरे करके वापस आ जाएगी। टोटल 1120 यूसी लगाने के बाद 1120 यूसी वापस मिल जाएगी। बट जिनका ग्लिच वर्क कर रहा है उनको एक भी यूसी नहीं लगानी, उनके यहाँ पर परचेज्ड लिखा होगा, उनको सिर्फ मिशन कंप्लीट करने हैं, ठीक है। अगर वो यूसी स्पेंड करेंगे तो यूसी स्पेंड के भी उनको पॉइंट मिलेंगे, अगर वो मिशन कंप्लीट करेंगे तो मिशन कंप्लीट करने के भी उनको पॉइंट मिलेंगे, तो हर तरीके से उनको फायदा होगा। बट जिनका यहाँ पर परचेज्ड नहीं लिखा, जिनका ग्लिच वर्क नहीं कर रहा है, तो उनको यहाँ पर 1120 यूसी लगानी पड़ेगी। अब मेरी किस्मत अच्छी है कि मेरा ग्लिच वर्क कर गया, तो मैंने वीडियो भी बना दी, आपको समझा भी दिया। अब आप जाके अपना अपना अकाउंट चेक करो किसके पास ये वाला सेट पहले से है। शायद ये क्लासिक क्रेट के अंदर आया था, याद नहीं है मुझे, पता नहीं किस क्रेट में आया था, बट ये सेट मेरे पास पहले से है। तो आप में से किसके किसके पास ये वाला सेट है मेरे को कमेंट करके बताना। एंड किसका किसका ये वाला ग्लिच वर्क कर रहा है, किसके किसके यहाँ पर परचेज्ड पहले से ही लिखा हुआ है बिना यूसी लगाए, ये भी मेरे को कमेंट करके बताना। एंड किसका किसका 1120 यूसी का फायदा हुआ। भाई BGMI वाले इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हैं, पुरानी आउटफिट कैसे दे दी इन्होंने, मुझे समझ में नहीं आ रहा। यहाँ पर अगर कोई न्यू आउटफिट देते ना जो आज तक गेम के अंदर नहीं आई, तो हर बंदे को परचेज करना पड़ता। बट यहाँ पर अनफेयर हो गया, जिनके पास तो ये आउटफिट है उनको तो फ्री में 1120 यूसी मिलेगी, जिनके पास ये आउटफिट नहीं है उनको यहाँ पर यूसी लगानी पड़ेगी। तो भाई ये तो अनफेयर है मेरे हिसाब से। बाकी मेरा तो फायदा हो गया बहुत ज्यादा, 1120 यूसी बिल्कुल फ्री में मिल जाएगी और जो रिवॉर्ड्स मिलेंगे, मिथिक फ्रैगमेंट मिलेंगे और जो चीजें मिलेंगी अलग। इसके अलावा एक और इवेंट है, वो भी आपको मैं एक्सप्लेन करता हूँ, उसके लिए मुझे अपनी आईडी पे जाना पड़ेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं दोबारा से अपने अकाउंट में आ चुका हूँ। अब यहाँ पर मैं मिशन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर काफी सारे मिशन भी आए हैं। तो यहाँ पर लॉगिन मिशन है सबसे पहले, तो यहाँ पर आपको लॉगिन करने पे एक वाउचर मिल रहा है। बट जैसे ही आप कोई भी यूसी खरीदते हो, एक दो पाँच दस, वैसे तो मिनिमम साठ यूसी वाला पैक है, बट यहाँ पर जब भी डेली फॉर्चून पैक वगैरह भी ऐड होते रहते हैं, तो अगर कोई ऐसा पैक ऐड होता है तो अगर आप यूसी खरीदते हो तो यहाँ पर यूसी खरीदने के भी आपको एक्स्ट्रा रिवॉर्ड मिलेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने लॉगिन कर लिया, जैसे कि यहाँ पर मैंने लॉगिन रिवॉर्ड पे क्लिक किया तो मुझे दस यूसी का वाउचर मिल गया। अब अगर मैं कुछ भी यूसी परचेज करता हूं, जैसे कि मान के चलो मैं दस यूसी फटाफट से परचेज कर लेता हूं, दस यूसी परचेज करते मुझे पांच मिथिक फ्रैगमेंट भी मिल जाएंगे यूसी के साथ साथ। अभी मेरे अकाउंट में देखो कितनी यूसी है, तीन सौ उनतीस यूसी है। तो फटाफट से मैं रूटर पे जाता हूं एंड फटाफट से यूसी परचेज कर लेता हूं। इंस्टेंटली यहां पर मेरे अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, तो फटाफट से परचेज कर लेता हूं मैं। तो यहां पर मैंने यूसी परचेज कर ली है, मैं आपको दिखा देता हूं। यहाँ पर पेमेंट हो चुकी है, सेवेंटी वन रुपी की मुझे यूसी पड़ी। जैसे कि आप सभी को पता है रूटर पे काफ़ी सस्ती यूसी है, पचहत्तर वाला पैक आपको डिस्काउंट पे मिल जाता है। तो मैंने यूसी परचेज कर ली है, ठीक है। अब देखते हैं अपने अकाउंट में कब तक आती है। तो यहाँ पर शायद मुझे रीस्टार्ट करना पड़ेगा, एक बार मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ गेम को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं रीस्टार्ट कर चुका हूँ गेम को एंड रीस्टार्ट करते ही मेरे अकाउंट में यूसी भी आ गई। अब यहाँ पर मैं चलता हूँ, दिखा देता हूँ। यहाँ पर मुझे जो साइड वाला रिवॉर्ड है वो भी अनलॉक होके दिख गया एंड यहाँ पर मुझे लॉगिन करते ही यहाँ पर रिवॉर्ड मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपको यूसी परचेस करने का ये भी फायदा मिल जाएगा। अब मेरे हिसाब से सिर्फ आपको एक ही बार यूसी परचेस करनी है एंड ये सारे रिवॉर्ड आपको मिल जाएंगे, जैसे कि छह बाइक हो गई, सौ आरपी पॉइंट हो गए, आपको डेली डेली नहीं परचेज करना पड़ेगा। तो साठ यूसी परचेज करने का आपको ये भी फायदा होगा कि आपको यहाँ पर रिवॉर्ड्स मिल जाएंगे। और भी काफी सारे इवेंट आए हैं, जैसे कि परचेस यूसी वाला इवेंट आया, यूसी अप का इवेंट जो कि बिल्कुल रद्दी इवेंट है, मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। बट यहाँ पर आप देखोगे पंद्रह सौ के बाद जैसे किसी को यूसी परचेस करनी पड़ जाती है, जैसे मैकलेरन की किसी ने स्पिन करनी है या फिर किसी ने यूसी परचेस करनी है, पहले नहीं की, अभी उसे जरूरत है, तो यहाँ पर पंद्रह सौ यूसी से ज्यादा अगर कोई परचेस करता है तो यहाँ पर बोनस मिल जाएगा, ठीक है। तो ये भी एक फायदा हो जाएगा। उसके अलावा और भी काफी सारे इवेंट हैं जो कि मैं कल ही एक्सप्लेन कर चुका हूं। बाकी जो न्यू इवेंट आए थे साइबर वीक के ऊपर ये स्पेशल वीडियो थी, वो मैंने डिटेल में आपको समझा दिया। आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। मेरा तो बारह सौ यूसी का फायदा हो गया, आप में से किसका किसका फायदा हुआ एंड मैंने साइबर वीक का पूरा इवेंट भी आपको एक्सप्लेन कर दिया, फ्री में कैसे आप लूट सकते हो सब कुछ मैंने बता दिया। अगर आप आउटफिट नहीं भी लेते हो ना, फिर भी आपको यहाँ पर काफी रिवॉर्ड्स मिलेंगे, ठीक है ना। जरूरी नहीं है आउटफिट लेनी जरूरी है, ठीक है। यहाँ पर मेरा ग्लिच वर्क कर गया तो मैंने आउटफिट तो खरीदी नहीं, मेरा फ्री में ये वाला इवेंट अनलॉक हो गया। बट आपको जरूरी नहीं है कि आपको आउटफिट लेनी है, यूसी लगानी है। आपके पास यूसी नहीं है, आप मिशंस कंप्लीट करो, जो छोटे मोटे रिवॉर्ड मिल रहे हैं वो तो क्लेम करो, जो फ्री के रिवॉर्ड मिल रहे हैं वो तो क्लेम करो।
बाकी जो अपग्रेडेबल गन्स आने वाली हैं उस पर कितना डिस्काउंट मिलता है एंड हम लेते हैं कोई गन या नहीं लेते, वो आने वाले टाइम में आपको पता चलेगा। आज की वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.